हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके YouTube channel can learning point में। हम लेकर आए हैं आज आपके लिए भूगोल का एक वीडियो जिसमें पृथ्वी का परिचय दिया गया है। फ्रेंड्स, ये एल टी के tgt, pgt सभी के लिए बहुत उपयोगी है, तो फ्रेंड्स इसको ज़रूर कंप्लीट कर लीजिए। चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास क्या है? पृथ्वी का विषुवतीय व्यास क्या है? तो फ्रेंड्स पृथ्वी का विषुवतीय व्यास है बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास। अब पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास कितना है? तो ध्रुवीय व्यास है पृथ्वी का बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से कम है। जो पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास है वो विषुवतीय व्यास से कितना कम है? तो फ्रेंड्स ये है बयालीस किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर जल का भाग है। पृथ्वी पर जल का भाग कितने प्रतिशत है? तो ये सभी को पता होगा कि पृथ्वी पर जल का भाग इकहत्तर प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का औसत घनत्व। पृथ्वी का औसत घनत्व कितना है? तो पृथ्वी का औसत घनत्व है पाँच दशमलव पाँच ग्राम प्रति सेंटीमीटर की घात तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का अक्ष पर घूमना। पृथ्वी पर अक्ष का घूमना क्या कहलाता है? तो पृथ्वी का अक्ष पर घूमना घूर्णन कहते हैं इसको। जब पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है तो उसको हम घूर्णन कहते हैं। दिन रात होता है, दिन रात किस कारण होता है? जो पृथ्वी के घूर्णन के कारण ही दिन रात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋतु परिवर्तन। ऋतु परिवर्तन किस कारण होता है? तो ऋतु परिवर्तन पृथ्वी के परिक्रमण के कारण होता है। जो पृथ्वी परिक्रमण करती है इसी के कारण ये ऋतुओं का परिवर्तन होता है। पृथ्वी एक घंटे में घूमती है। पृथ्वी एक घंटे में कितना घूमती है? तो पृथ्वी एक घंटे में पंद्रह डिग्री देशांतर घूमती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी अपनी धुरी पर झुकी है। पृथ्वी अपनी धुरी पर कितना झुकी हुई है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पे तेईस से एक बटे दो डिग्री झुकी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के भूपर्पटी पृष्ठ में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध तत्व है। पृथ्वी के जो भूपर्पटी पृष्ठ में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कौन सा तत्व है? तो वो है ऑक्सीजन, छियालीस दशमलव आठ जीरो प्रतिशत। पृथ्वी गोल है कहा था। सबसे पहले पृथ्वी गोल है ये किसने कहा था? ये पाइथागोरस ने कहा था कि पृथ्वी गोल है।
पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत सेल मैग्मा मैग्मा कहलाता है। जो पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत सेल कहलाता है तो वो क्या कहलाता है? तो वो मैग्मा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी। पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी कब होती है और उसे क्या कहते हैं? तो ये पृथ्वी और सूर्य के मध्य जो अधिकतम दूरी होती है, पृथ्वी सूर्य से जब अधिक दूरी पे चली जाती है तो उस टाइम वो चार जुलाई को सबसे दूर होती है और उसे हम अपसौर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य निम्नतम दूरी। निम्नतम दूरी कब होती है और उसे हम क्या कहते हैं? तो निम्नतम दूरी होती है पृथ्वी और सूर्य के मध्य तीन जनवरी को और उसे हम उपसौर के नाम से जानते हैं। अधिकतम दूरी को अपसौर के नाम से जानते हैं और जो सबसे कम दूरी होती है जब जब पृथ्वी सूर्य के सबसे पास में होती है फ्रेंड्स, उसको हम उपसौर के नाम से जाने जाते हैं और इसको हम तीन जनवरी को ये सबसे पास में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसौरिक एवं अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा कहलाती है। उपसौरिक और अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को हम क्या कहते हैं? तो इसको हम एपसाइड रेखा के नाम से जानते हैं या फिर इसे कहते हैं। पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान क्या है? जो पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान कितना है? तो चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा एक बटे आठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे बड़ा हिमखंड। पृथ्वी पर जो सबसे बड़ा हिमखंड है उसको हम क्या कहते हैं? उसको अंटार्कटिका के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना बनी है। पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है उस वो किससे बनी हुई है? वो सियाल, सीमा एवं क्रोड, क्रोड को निफे भी कहते हैं, से बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत। जो पृथ्वी की सबसे भीतरी परत है उसे क्या कहते हैं? उसे क्रोड या निफे के नाम से जानते हैं। क्रोड बना है। क्रोड किन तत्वों से मिलकर बना है? तो क्रोड लोहा तथा निकल से मिलकर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सियाल बना है। सियाल किससे मिलकर बना है? तो सियाल की जो परत है वो सिलिकॉन एवं एल्यूमिनियम से मिलकर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा बना है। सीमा किन तत्वों से मिलकर बना है? तो जो सीमा है वो सिलिकॉन एवं मैग्नीशियम से मिलकर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब है। पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब किसे कहते हैं? तो उसको हम ज्वालामुखी को पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के बाहर भित्ति का ऊपरी भाग कहलाता है। जो पृथ्वी के बाहर भित्ति का ऊपरी भाग कहलाता है तो वो है एस्थेनोस्फीयर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का सबसे लंबा दिन, जो पृथ्वी का सबसे लंबा या बड़ा दिन कौन सा होता है? 21 जून को उत्तरी गोलार्ध, 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में तथा 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में ये दिन होता है। पृथ्वी पर सबसे छोटा दिन, पृथ्वी पर सबसे छोटा दिन कब होता है? 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में तथा 21 जून को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं। पृथ्वी पर दिन रात बराबर कब होते हैं? 23 सितंबर एवं 21 मार्च को पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। चंद्र ग्रहण होता है। चंद्र ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है। जब चंद्र ग्रहण पड़ता है तो सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है, तब चंद्र ग्रहण पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण होता है। सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाती है, जिससे सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर नहीं पड़ पाता है, इसलिए इसलिए सूर्य ग्रहण पड़ता है। और जो चंद्र ग्रहण है इसके बीच में पृथ्वी आ जाती है, चंद्रमा और सूर्य के बीच पृथ्वी आ जाती है, जिससे कि जो सूर्य का प्रकाश है वो चंद्रमा को नहीं मिल पाता है, इसलिए चंद्र ग्रहण पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी के चंद्रमा का भाग दिखता है। पृथ्वी से चंद्रमा का भाग कितना दिखता है? सत्तावन प्रतिशत दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की आयु ज्ञात की जाती है यूरेनियम काल निर्धारण विधि द्वारा। जो पृथ्वी की आयु है वो किससे, किस, किससे द्वारा की, ज्ञात की जाती है? तो वो है यूरेनियम काल निर्धारण विधि के द्वारा पृथ्वी की आयु ज्ञात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अश्व अक्षांश संबंधित है। जो अश्व अक्षांश किससे संबंधित है? 30 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांश से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाएं हैं। पृथ्वी पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाएं कितनी? क्रमशः 180 एवं एक सौ, सॉरी, एक सौ अस्सी एवं 360। पृथ्वी पर अक्षांश रेखाएं 180 तथा देशांतर रेखाएं 360 हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर अक्षांश तथा देशांतर रेखाएं हैं 180 एवं एक सौ, सॉरी, एक सौ अस्सी एवं 360 हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी। जो दो देशांतर के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं? तो उन्हें गोरे के नाम से जाना जाता है। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर दें। Thank you.